Yes, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. एक बार फिर आपके सामने आपकी ही जानकारी हित एक नई जानकारी आपको पता होना चाहिए जो इससे पहले ए नाइनटीन वीडियो इस चैनल पर डाली हुई है, वो रिगार्डिंग GST का जो बेसिक्स है उसके बारे में बताया, डिटेल एंट्रीज कैसे होती हैं, GST क्या है। आप उस वीडियो को जरूर देखें, अगर नहीं देखी तो आज की वीडियो तभी समझ पाएंगे। आज देखेंगे कि जो GST है उसको सेट ऑफ कैसे करते हैं, एडजस्ट कैसे करते हैं, which is very typical issue. इसको ध्यान से समझना होगा, शुरू से एंड तक वीडियो देखनी होगी तभी समझ लगेगा। Let's move ahead with me with today's concept. Yes dear student, जैसे टॉप पर देखो मैंने बताया आपको इससे पहले वाली वीडियो में भी कि GST तीन तरह का है, CGST, SGST and IGST। CGST और SGST ये क्या है? सेंट्रल और स्टेट का जो गुड्स एंड सर्विसेज tax का हिस्सा है। और ये तब होता है CGST और SGST जब इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन हो, मतलब किसी स्टेट के बीच में ही, पंजाब है पंजाब के बीच में ही हरियाणा है तो हरियाणा के बीच में ही कोई business का लेन देन हो। और IGST होता है जब इंटर स्टेट ट्रांजैक्शंस होती हैं, एक स्टेट से दूसरे स्टेट business की ट्रांजैक्शन पर जब GST लगता है तो वो लगता है IGST। लेकिन सबसे बड़ी बात ये देखो, classification of GST for accounting purpose, ये क्या डिफरेंट है। वैसे तो क्लासिफिकेशन तीन तरह की बताई मैंने, CGST, SGST and IGST, लेकिन जो accounting पर्पस है उसको हम छह हिस्सों में बांट सकते हैं या कह सकते हैं हर एक GST के दो पार्ट बन जाते हैं, चाहे CGST है चाहे SGST या IGST। कैसे बनते हैं मैं बताता हूँ। वो दो पार्ट बेसिकली बनेंगे इनपुट एंड आउटपुट। कैसे कब बनते हैं ध्यान से देखें, ये मैंने शो किया। In case of purchase of goods and services, fix asset और एनी एक्सपेंसेस, अगर कोई गुड्स या सर्विस को परचेज किया जाए, कोई फिक्स एसेट को परचेज किया जाए या business की तरफ से कोई ऐसा एक्सपेंसेस जिस पर GST लगा हो, तो ध्यान रखना चाहे CGST लगे या SGST लगे या IGST लगे, लेकिन उसके साथ हम ये वर्ड जरूर यूज करेंगे। ये मैंने बताया हुआ है, input input input, input CGST, input SGST, input IGST। कैसे इसका मतलब समझते हैं, इनपुट क्यों? ध्यान से, जब गुड्स परचेज की हैं तो क्योंकि परचेज करते हुए बिजनेसमैन ने उसकी पेमेंट की तो GST की भी पेमेंट की, तो GST देखने में तो ऐसे लगता है पैसा business से बाहर गया, यस गया, लेकिन फाइनल जब एडजस्टमेंट होगी तो इस इनपुट वाले GST ने बिजनेसमैन के पास वापस आना होता है, ये ध्यान रखना। इसलिए इसको, इस GST को इनपुट कहते हैं, जब बिजनेसमैन पे करके आता है, वो फाइनल कंज्यूमर नहीं है। सेकंड है In case of sale of goods and services और एनी इनकम, अगर बिजनेस ने कोई सेल की आगे कंज्यूमर को, तो कंज्यूमर से GST चार्ज किया तो बिजनेस के पास पैसा आया, तो उस टाइप में चाहे CGST है, SGST है या IGST, उसके साथ हम वर्ड यूज करते हैं आउटपुट, आउटपुट CGST, आउटपुट SGST और आउटपुट IGST। ये समझ लगी मेरी बात? क्यों करते हैं? क्योंकि ये कस्टमर से जो बिजनेस के पास पैसा आता है, इसका मतलब ये नहीं कि बिजनेस की एसेट बन गई, ये जाना होता है भाई, ये गवर्नमेंट के खजाने में जाना है, इसलिए इसका नाम आउटपुट करते हैं। ध्यान से इनपुट और आउटपुट को मैं और क्लियर करूंगा, आगे बढ़िए पहले। ये स्टूडेंट जब GST को देखते हैं तो कुछ ऐसे भी सिर खुजाने को मन करता है कि अभी समझ नहीं आ रहा। वेरी इंपॉर्टेंट इशू, इनपुट और आउटपुट GST है क्या, आओ इसको क्लियर करते हैं। Any GST collected is not the income for business in case of sale. जब बिजनेसमैन ने सेल की किसी कस्टमर को, उससे जब पैसे आए तो GST भी आया, वो बिजनेस की इनकम नहीं है, ये ध्यान रखना। As a output, as a output, output मतलब इसने जाना है किसके पास, सरकारी खजाने में जाना है। यस। और एनी GST, ये रेड वाला देखो मैंने क्या लिखा नीचे सबसे लास्ट में, any GST paid is also not the cost of business. मैंने क्या कहा ध्यान से, any GST paid is not the cost of business, business की ये लागत नहीं है भाई। In case of purchase as input, जब बिजनेसमैन ने कोई परचेज की और उस पर GST वो पे करके आया, तो ऐसे लगता है कि बिजनेस की लागत होगी भी। बिजनेसमैन सुनाते भी ऐसे ही हैं कस्टमर्स को कि हमने तो GST पे किया है, पता नहीं जी कुछ नहीं बच रहा। पर ध्यान रखें भाई, ध्यान रखें, ये वो अपनी जेब से एक बार भर के जरूर आते हैं, पर कस्टमर से, हम लोगों से ही चार्ज करना होता है GST को। तो जब कोई चीज परचेज करते हैं उस पर बिजनेसमैन ने अगर GST पे किया है तो वो बिजनेस की कॉस्ट नहीं है, लागत नहीं है। उसको इनपुट इसलिए कहते हैं क्योंकि जो आउटपुट है उसमें से इसने निकाल लेना है अपना पैसा। जब कस्टमर के पास से GST आएगा ना एज ए आउटपुट, तो उसमें से जितना भी इनपुट मतलब जितना वो पे करके आया वो अपना निकाल लेगा, वापस ले लेगा। ध्यान रखना इस बात को, वो अपनी जेब से कुछ नहीं भरता, क्योंकि आप सबको पता है GST Indirecttax है, Indirecttax का बर्डन कभी भी पे करने वाला पर, वाले पर नहीं, बल्कि रादर में जो फाइनल कस्टमर है उस पर पड़ता है। बिजनेसमैन जो आगे परचेज और सेल करता है उस पर उसका बर्डन नहीं पड़ता, ध्यान रखना ये। Order of setting off GST मैंने अभी बताया कि वो निकाल लेगा, क्या निकाल लेगा, इनपुट GST को आउटपुट GST में से निकाल लेगा, मींस प्राप्त कर लेगा। गवर्नमेंट के खजाने में सारा पैसा नहीं जाने वाला, कितना जाएगा, जो पे करके आया वो अपने पास रखेगा, जो कस्टमर से आया उसमें से वो एडजस्ट करके बाकी गवर्नमेंट के खाते में चला जाएगा। ऑर्डर क्या एक क्रम होता है भी, इनपुट GST को आउटपुट GST के साथ कैसे सेटिंग ऑफ, वर्ड है सेटिंग ऑफ, एडजस्टमेंट, कैसे एडजस्ट करते हैं।
कैसे निकालते हैं? एक ऑर्डर से, क्रम से। सबसे पहले एक एक GST की बात करते हैं। सबसे पहले input CGST. Input CGST, businessman ने कुछ परचेज किया तो इनपुट CGST पे करके आया, उसको अब एडजस्ट कैसे करेगा? उसको एडजस्ट करने का सबसे पहला जो क्रम है वो है आउटपुट CGST. इनपुट CGST को आउटपुट CGST के साथ एडजस्ट किया जाएगा, उसमें से पैसा निकाला जाएगा। अगर इनपुट CGST फिर भी ज्यादा हो, पूरा ना बने आउटपुट CGST में से, तो अगला स्टेप है आउटपुट IGST, फिर आउटपुट IGST में से एडजस्ट किया जाएगा। समझ लगा, ये क्रम है। Carry forward the balance in input CGST, अगर फिर भी ना बन सके, इनपुट CGST का बैलेंस रहता हो तो उसको कैरी फॉरवर्ड करते हैं, नेक्स्ट ईयर में ही चलता है वही, वो वापस आना ही होता है पैसा, business के लिए एक एसेट बन जाता है वो। और pay if the balance is outstanding in output CGST, अगर इनपुट CGST को एडजस्ट करने के बाद आउटपुट CGST में बैलेंस बचा हुआ है तो वो गवर्नमेंट को पे कर देगा। ध्यान रखना, ये मैं दोबारा रिवाइज कर रहा हूं, इनपुट CGST को पहले आउटपुट CGST में से एडजस्ट करो, ठीक। अगर तो सारा हो गया वेल एंड गुड, नहीं हुआ तो आउटपुट IGST में से एडजस्ट करो, मतलब बिजनेसमैन अपना पैसा निकालेगा। अगर इनपुट CGST फिर भी एडजस्ट नहीं होता तो उसका बैलेंस आगे फॉरवर्ड, कैरी फॉरवर्ड करते हैं नेक्स्ट ईयर में बैलेंस शीट में। और अगर इनपुट CGST आउटपुट CGST में से, जैसे मैंने ये फर्स्ट स्टेप भी बताया, एडजस्ट हो गया और आउटपुट CGST में कुछ पैसा पड़ा है तो गवर्नमेंट को पे कर देंगे वापस। आगे आ जाए इनपुट SGST. बिल्कुल अगर CGST क्लियर है तो SGST का सेम प्रोसीजर है। इनपुट SGST का अमाउंट कैसे एडजस्ट होता है जो बिजनेसमैन पे करके आया, सबसे पहले आउटपुट SGST में से, फिर अगर फिर भी नहीं एडजस्ट हुआ तो आउटपुट IGST में से, ओके। अगर फिर भी नहीं एडजस्ट हुआ तो इनपुट SGST के बैलेंस को कैरी फॉरवर्ड करते हैं बैलेंस शीट में। समझ लगी मेरी बात? मान लो इससे उल्ट सोचते हैं, मान लो क्या हुआ कि इनपुट SGST को आउटपुट SGST के साथ जब एडजस्ट किया तो सारा पैसा एडजस्ट हो गया, आउटपुट SGST में कुछ पैसा पड़ा है। देन क्या करना है, नीचे दिखा है ध्यान से, pay if the balance is outstanding in output SGST, अगर आउटपुट SGST में कुछ पैसा पड़ा है तो उसको बैलेंस को पे कर देंगे। किसको पे करेंगे भी? सरकार को, ध्यान रखना ये। आगे है ऐसे ही इनपुट IGST. इनपुट IGST को कैसे एडजस्ट करते हैं, वही ढंग। पहले तो एक बात ध्यान रखो, हर एक इनपुट को उसकी आउटपुट में से एडजस्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेप तीनों GST के बारे में ये बात क्लियर होनी चाहिए। एडजस्ट अगेन, सबसे पहले आउटपुट IGST के साथ एडजस्ट करेंगे, ध्यान रखा।
फिर अगर ध्यान रखें, ये मैंने ध्यान से क्या किया है कि अगर आउटपुट IGST में से इनपुट IGST एडजस्ट हो गया और आउटपुट IGST में कुछ पैसा पड़ा है तो उसमें से आउटपुट CGST एडजस्ट करेंगे। अगर फिर भी कुछ पैसा पड़ा है तो आउटपुट SGST, ध्यान रखना ये एडजस्ट करने का मतलब इसका क्रम है भी इनपुट IGST में से आउटपुट IGST, फिर आउटपुट CGST और आउटपुट SGST में से इस क्रम से एडजस्ट करेंगे। अगर CGST और SGST में भी पैसा पड़ा है और सारा इनपुट IGST आउटपुट IGST में से एडजस्ट नहीं हो रहा तो अगर एक बात और ध्यान रखें, मेरी बात ध्यान से सुने, carry forward the balance, carry forward the balance in input IGST. अगर इनपुट IGST का बैलेंस कैरी फॉरवर्ड मतलब अगर उसमें बैलेंस पड़ा है एडजस्ट नहीं हुआ तो उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे, वो मैंने पहले भी बताया। और अगर ध्यान रखें लास्ट वाला देखो, इसमें मैंने लिखा है ये pay if the balance is outstanding in output IGST. अगर आउटपुट IGST में सब कुछ एडजस्ट करने के बाद कुछ बैलेंस पड़ा है तो उसको पे कर देंगे। तो फाइनल एक कंक्लूजन क्या बना सेट ऑफ का, सबसे पहले इनपुट IGST को एडजस्ट करेंगे, आउटपुट IGST, फिर आउटपुट CGST, ओके, फिर आउटपुट SGST में। क्लियर हो गया? अगर इनपुट IGST को एडजस्ट करना पड़े। नेक्स्ट है इनपुट CGST को सबसे पहले आउटपुट CGST में से, फिर आउटपुट IGST में, एक क्रम है ये। और इनपुट SGST को, ये देखो ध्यान से, इनपुट SGST को सबसे पहले आउटपुट SGST में से, फिर आउटपुट IGST में से। ध्यान से मेरी बात सुनो भी, हर एक आई जो इनपुट है उसको उसी के आउटपुट में पहले एडजस्ट करना है। अगर सारा पैसा नहीं एडजस्ट हो रहा तो IGST के आउटपुट में से एडजस्ट करना। ओके, एडजस्ट सेट ऑफ करना मतलब समझ लगे मेरी बात। मान लो एक बिजनेसमैन हंड्रेड रुपीज GST पे करके आया, वो इनपुट है, और उसने कस्टमर से डेढ़ सौ रुपए GST चार्ज कर लिया, तो वो इन वो आउटपुट है। तो 150 में से 100 रुपीज माइनस कर देंगे, 50 रुपीज वो गवर्नमेंट को दे देगा। इसको सेट ऑफ करते हैं, एडजस्ट कर लेना। क्यों किया उसने अपने पास क्यों रखा? क्योंकि कस्टमर, क्योंकि जो TAX है उसका बर्डन कस्टमर ने बियर करना है, ना कि बिजनेसमैन ने। एडजस्टिंग तो कर लिया, एंट्रीज कैसे करते हैं एक बात ध्यान रखो, जब जब इनपुट GST होता है, चाहे CGST, SGST या IGST डेबिट होता है, जब उसको सेट ऑफ करेंगे तो उसको क्रेडिट करना पड़ेगा, और आउटपुट जितने भी GST हैं वो क्रेडिट होते हैं। जब हम उसमें से इनपुट को एडजस्ट करते हैं तो सारे आउटपुट को डेबिट करना पड़ता है। सेटिंग एक एक को देखते हैं। Setting off input CGST against output CGST. Input CGST को आउटपुट CGST में से कैसे करेंगे? Yes, entry is output CGST account debit to input CGST account. Okay, setting off input SGST out of output SGST, same way है। Output SGST account debit to input SGST account. ये दोनों एंट्रीज देखो बिल्कुल क्लियर है, एक में CGST है, एक में SGST है, दोनों को उसी के आउटपुट में से एडजस्ट किया इनपुट को। Clear? Yes. After setting off balance of output, अगर सेट ऑफ कर दिया हमने दोनों इनपुट को, SGST और CGST को सेट ऑफ कर दिया, उसके बाद आउटपुट में बैलेंस पड़ा है भाई, सारा पैसा एडजस्ट हो गया, तो क्या करेंगे भाई? सीधी बात है, जितना भी CGST और SGST में पैसा पड़ा है वो गवर्नमेंट के खजाने में पे कर देंगे। एंट्री क्या बन जाएगी? Output CGST account debit, output SGST account debit to e cash और बैंक। ये दोनों एंट्री जो मैंने बताई है, ये साइड वाली, ये लास्ट स्लाइड में मैंने आपको दिखाया था, ये सेम है वही। ये एंट्रीज करने के बाद भी अगर आउटपुट में कुछ पैसा पड़ा है तो उसकी पेमेंट हो जाएगी इस ढंग से। इन दोनों एंट्रीज की जगह हम कंबाइंड एंट्री भी डाल सकते हैं। ये देखिए ध्यान से नीचे वाली, output CGST account debit, output SGST account debit, दोनों तो डेबिट हो गए। उसमें से पहले इनपुट CGST एडजस्ट किया हुआ है, CGST में से CGST, SGST में से SGST, और अगर फिर भी आउटपुट में कोई पैसा पड़ा है तो उसकी पेमेंट हो जाएगी टू ई कैश या bank. Clear? Yes dear student, जब हमें CGST और SGST आ गई तो IGST भी बड़ा इजी है। सबसे पहले IGST को सेट ऑफ कैसे करना है, एडजस्ट कैसे करना है। सबसे पहले वही बात, जो आउटपुट IGST होता है वो क्रेडिट होता है और इनपुट IGST डेबिट होता है। ये हमें पता है परचेज और सेल की एंट्रीज में से, ये मैंने पिछली वीडियो में बड़ी डिटेल में बताया हुआ है। तो जब सेट ऑफ करेंगे तो ये रिवर्स हो जाएंगी। Output IGST account debit to input IGST, ये क्या है? जब हमने इनपुट IGST है उसको आउटपुट IGST में से एडजस्ट करना है तब वो एंट्री। अगर एडजस्ट करने के बाद business के बाद पैसा पड़ा है तो बाकी गवर्नमेंट के खजाने में चला जाएगा वी टू ई कैश या बैंक। एंट्री बन गई output IGST account debit to input IGST account debit to cash. मान लो आउटपुट IGST 150 रुपीज है, ओके, उसमें उसने क्या किया, 100 रुपीज जो थे इनपुट IGST एडजस्ट कर दिया, तो 50 रुपीज कहाँ जाएंगे? गवर्नमेंट के खजाने में, सरकार को पे कर देगा वो। एक बात ध्यान रखें, आउटपुट IGST का सारी टाइप के जो इनपुट को एडजस्ट करने के बाद एक फाइनल कंक्लूसिव एंट्री होती है, वो इस तरह भी हो सकती है, अलग अलग डालने की जगह total input IGST account debit to input IGST account to input CGST account to input SGST account. ये तीनों के तीनों GST इनपुट वाले हैं, इनको एडजस्ट किया आउटपुट IGST में से अगर फिर भी आउटपुट में कुछ पैसा बढ़ा है तो वो कहाँ जाएगा? टू ई कैश और bank account. Always remember any output IGST, ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। Always remember any output IGST will first to set off input IGST. सबसे पहले आउटपुट IGST में से हमने इनपुट IGST को सेट ऑफ करना है, ठीक, देन CGST को करना है, जैसे यहाँ पे किया सेकंड नंबर पे टू इनपुट CGST. अगर फिर भी बैलेंस बचा है तो SGST को करना है, अगर फिर भी बैलेंस बचा है तो गवर्नमेंट को कर देना है बाकी पैसे की पेमेंट। क्लियर आई मेरी बात? अब इसको एक एग्जांपल के साथ और क्लियर करते हैं। मान लो हमने सारी टाइप की Journal Entries कर ली, एक कंक्लूसिव लेते हैं। वैसे तो जब लेजर पोस्टिंग हो जाएगी तब क्लियर होता है, क्योंकि सारे CGST के लेजर अकाउंट बनते हैं। मान लो हमने अभी Journal Entries की हैं, Journal Entries करने के बाद सारी ट्रांजैक्शन के बाद हमने देखा कि हमारे पास सारी ट्रांजैक्शन में टोटल इनपुट CGST था टेन थाउजेंड था, आउटपुट CGST मान लो फोर थाउजेंड था। इसी तरह से input SGST ten thousand, output SGST four thousand था। ये आपको पता ही है बराबर क्यों आ रहे हैं, you know better, क्योंकि आधा सरकारी खजाने में, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के खजाने में सॉरी, एक आधा स्टेट गवर्नमेंट में जाता है, तो अभी तो बराबर आए हैं। आगे थर्ड है input IGST ten thousand, output IGST forty thousand. मान लो ये बैलेंस बने हैं हमने जब सारी Journal Entries कर ली। अब टाइम आया सेट ऑफ कैसे करें GST को। सबसे पहले जैसे मैंने बताया आउटपुट फर्स्ट देखो, ये वाला जो फर्स्ट है CGST वाला, इनपुट CGST को आउटपुट CGST में से हम एडजस्ट करेंगे। Output CGST account debit to input CGST four thousand, four thousand, four thousand क्यों किया जबकि ये टेन थाउजेंड था? भाई आउटपुट CGST में पैसे ही चार हजार हैं तो चार हजार तो कर लिए, बाकी कितने रह गए सिक्स थाउजेंड। मैंने बताया जो सिक्स थाउजेंड है वो किस में से होंगे? इनपुट IGST में से होंगे। ये देखो ध्यान से, output IGST account debit to input CGST account. अब देखो CGST फोर थाउजेंड ये था, सिक्स थाउजेंड इस एंट्री में, टोटल वही टेन थाउजेंड का टेन थाउजेंड एडजस्ट हो गया। समझ लगा? वैसे एक मेरी बात ध्यान से सुनो, डायरेक्टली नहीं करते आउटपुट IGST में से, पहले इनपुट IGST एडजस्ट होता है, फिर अगर आउटपुट IGST में पैसा बचता है फिर CGST उसमें से एडजस्ट करते हैं। ओके, अब बारी आ गई ऐसे ही SGST की। इनपुट ध्यान से देखिए, यहां पर जो इनपुट SGST है हमारे पास, अगर आप ध्यान से देखें input SGST ten thousand, output SGST four thousand. पहले फोर थाउजेंड तो हम इसमें से एडजस्ट करें क्योंकि आउटपुट तो फोर थाउजेंड ही है हमारे पास। Output SGST account debit to input SGST account four thousand, बाकी सिक्स थाउजेंड किसमें से जाएगा, क्योंकि IGST में बैलेंस काफी है, हमें दिख रहा है फोर्टी थाउजेंड है, उसमें से एडजस्ट तो सिर्फ टेन थाउजेंड ही करने हैं ना, तो सिक्स थाउजेंड ये एडजस्ट कर दिया, output IGST account debit to input SGST account. जो इनपुट SGST अकाउंट था सिक्स थाउजेंड यहाँ एडजस्ट हुआ, फोर थाउजेंड यहाँ सेट ऑफ हो गया, four plus six ten thousand, ten thousand ही तो था जो हमने सेट ऑफ करना था, एडजस्ट करना था। ओके, जो पे कर चुका है बिजनेसमैन उसने अपने पास रखना था। अब बारी आ गई थर्ड वन की, इनपुट IGST की बात करते हैं और आउटपुट IGST की। अब ये तो देखो ध्यान से, इनपुट IGST है टेन थाउजेंड, आउटपुट IGST है फोर्टी थाउजेंड। कहाँ है भाई, हम एडजस्ट भी तो कर चुके हैं ये दोनों के दोनों, CGST और SGST, तभी तो बैलेंस देखना पड़ेगा। सबसे पहली बात, सबसे पहला काम ये करना होता है हर एक इनपुट को उसके आउटपुट में से एडजस्ट करना। Input IGST account debit, sorry input IGST हमारे पास टेन थाउजेंड है, आउटपुट कितना है फोर्टी थाउजेंड। पहले ये एंट्री हमने एडजस्ट किया इसको, output IGST account debit to input IGST, क्योंकि इनपुट IGST टेन थाउजेंड ही था जो हमने आउटपुट में से एडजस्ट कर लिया। अब पैसे कितने बचे हैं हमारे पास, ध्यान से देखें, ये मैंने वर्किंग नोट बनाया। टोटल आउटपुट IGST फोर्टी थाउजेंड था, इसमें से एक तो हमने IGST इनपुट एडजस्ट किया टेन थाउजेंड, जो ये वाली एंट्री डाली है हमने ऊपर। एक इससे पहले वाली स्लाइड में मैंने CGST और SGST दोनों सिक्स सिक्स थाउजेंड वो एडजस्ट किए थे आउटपुट IGST में से। तो फोर्टी थाउजेंड में से अगर ये ट्वेंटी टू थाउजेंड माइनस करें तो बैलेंस जो IGST का वो अठारह हजार रह गया। ये कहाँ जाएगा, सरकार के खजाने में। एंट्री की क्या बन गई, payment of GST, output IGST account debit to bank account. समझ लगी, ये गवर्नमेंट के खजाने में गए पैसे। तो dear student, I think the concept little bit typical, पर मेहनत भी तो करनी पड़ेगी ना भाई। नया इशू है, दो तीन साल से ही हमारे देश में आया है, दो हज़ार सत्रह से और दो हज़ार अठारह से accounting प्रोसेस में आया, तो मुश्किल है थोड़ा। पर एक बात ध्यान रखें, जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वीडियो के उस हिस्से में जाएं, और जब भी देखना है इस वीडियो को और इससे पहले वाली जो वीडियो है ए नाइनटीन वाली उसको भी देखें, तभी GST का क्लियर होगा। ठीक Journal Entries कैसे करते हैं, कंप्लीट जर्नल एंट्री का क्वेश्चन सेट का इसके बाद की वीडियो में आपके साथ इस चैनल पर शेयर किया जाएगा, वो भी आप देखना। तीनों को कंबाइन करके देखोगे तो ये GST बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। I think the concept is clear. Video को कंप्लीटली देखें आराम से। अगर आपको क्लियर नहीं है तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट दें और नई वीडियो का इंतजार करें। तब तक थैंक यू वेरी मच। और एक बात और, इस चैनल पर और बहुत सी वीडियोस हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स की, इकोनॉमिक्स की और कॉमर्स से related other subject and motivational videos. नई वीडियो का इंतजार कीजिए। Thank you very much. I will hear very soon with you.